पार्टी राष्ट्रीय लगातार अपने मिशन पर और उनका जो आइडियोलॉजी है उस आइडियोलॉजी से पर काम करते आ रही है और आज यही कारण है कि आम जनता पार्टी राष्ट्रीय अति पिछड़ा समाज के हक अधिकार की भी लड़ाई लड़ रही है। है कि हम जाति नहीं, हम जमात की बात करते हैं। इसलिए आज ये भारी संख्या में आम जनता पार्टी के मिलन समारोह में महिला और पुरुष जो जनप्रतिनिधि भी रह चुके हैं, पूर्व में भी और वर्तमान में है, आए हुए हैं और आज ये कार्यक्रम संपन्न हो रहा है।
सर आप देख रहे हैं News4Nation में आपके साथ अभिजीत सिंह। आम जनता पार्टी राष्ट्रीय में आज कई लोग हैं जो मिल रहे हैं और काफ़ी संख्या में महिलाएं हैं जो जुड़ रहे हैं हमारे साथ बात करने के लिए। सर, आज काफ़ी संख्या में लोग आप पार्टी में आपके जुड़ रहे हैं, आपके विचारों से जुड़ रहे हैं और महिलाएं भी काफ़ी संख्या में दिख रहे हैं, तो क्या कुछ कहिएगा?
देखिए, आम जनता पार्टी राष्ट्रीय लगातार अपने मिशन पर और उनका जो आइडियोलॉजी है उस आइडियोलॉजी से पर काम करते आ रही है और आज यही कारण है कि आम जनता पार्टी राष्ट्रीय अति पिछड़ा समाज के हक अधिकार की भी लड़ाई लड़ रही है और उस अधिकार को पाने के लिए जो समाज में आज जो आप देखेंगे कि चाहे जो भी लोकसभा हो, विधानसभा हो, राज्यसभा हो या विधान परिषद हो, जहाँ भी है वहाँ आप देखेंगे कि उसकी जो हकमारी है वो हो रही है, उसको जो उसका अधिकार जो है वास्तविक वो नहीं मिल रहा है। इसलिए आज भारी संख्या में जो जनप्रतिनिधि हैं, जो जनप्रतिनिधि रह चुके हैं, चाहे वार्ड में हो, चाहे जिला परिषद में हो, चाहे मुखिया हो, वो महिला और पुरुष दोनों आज इस कार्यक्रम में मिलन समारोह में भाग लेकर के आज भारी तादाद में ये बिहार को एक संदेश जा रहा है कि आम जनता पार्टी राष्ट्रीय जो अति पिछड़ा की लड़ाई लड़ रहा है उसमें दिन प्रतिदिन अग्रसर की भूमिका निभा रहा है और हमने ये कहा है कि हम जाति नहीं, हम जमात की बात करते हैं। इसलिए आज ये भारी संख्या में आम जनता पार्टी के मिलन समारोह में महिला और पुरुष जो जनप्रतिनिधि भी रह चुके हैं, पूर्व में भी और वर्तमान में है, आए हुए हैं और आज ये कार्यक्रम संपन्न हो रहा है।
सर, 2024 का लोकसभा चुनाव बेहद ही करीब है और चुनाव भी सब पार्टियां जुड़ गए हैं, तो आपके साथ, आपके विचारों के साथ काफ़ी लोग जुड़ रहे हैं, महिलाएं काफ़ी संख्या में जुड़ रहे हैं, तो क्या कुछ कहिएगा, कौन पार्टी के साथ आगे 2024 में क्या अकेले लड़ना है आप लोगों को?
देखिए, आम जनता पार्टी राष्ट्रीय की बातें भी हो रही है, ऐसा नहीं है कि बातें हो रही है, गठबंधन से भी मुख्य धारा में दो गठबंधन है, बातें भी हो रही है, लेकिन सवाल ये उठता है कि हम अपने सिद्धांत से समझौता नहीं कर सकते हैं, हमारी जो आइडियोलॉजी है उससे समझौता नहीं कर सकते हैं। इसलिए आम जनता पार्टी राष्ट्रीय चाहे जो भी हो, जो भी गठबंधन में हम जाएंगे, जो हमको अपना अधिकार, जो उचित अधिकार है वो जो देगा उसके साथ हम जाएंगे आने वाले समय में चुनाव में।
जो आपके विचार मानेंगे, जो आपके आइडियोलॉजी को समझेंगे, उसके साथ आप आगे जाइए।
निश्चित, जो देखिए, जिस अधिक जिस लड़ाई को और संघर्ष को लेकर के हम आगे बढ़े हैं उसको समझना होगा कि उसमें ये निश्चित करना होगा कि हाँ, आपका जो संघर्ष है उसमें आपका जो समाज का जो अधिकार है उसको जो दल देने, जो भी गठबंधन देने के लिए तैयार हो, इन प्रिंसिपल, और दूसरा यह कि हमारे जो सिद्धांत है, जिस सिद्धांत को लेके हम चले हैं, वो सिद्धांत को जो लेके चलेंगे उसको मानेंगे, उनके साथ हम जाएंगे, गठबंधन में रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा सीट जो देंगे उनके साथ जाएंगे। चाहे कोई भी गठबंधन मुख्य धारा में दो गठबंधन है, उसमें जिससे भी बात होगी हम जाएंगे उसके साथ।
चलिए, ये थे हमारे साथ आम जनता पार्टी राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष Vidyapati Chandravanshi जी। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जो हमारे आइडियोलॉजी को मानेंगे हम उनके साथ जाएंगे और जिस तरह से कहें तो आज काफ़ी संख्या में जो लोग हैं वो इनके विचारधाराओं से पार्टी में इनके जुड़ रहे हैं। इस तमाम खबर को न्यूज़ के साथ नमस्कार।